अस्सलाम वालेकुम seema ki cooking में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ वैनिला केक की रेसिपी। तो चलो देखते हैं इसके लिए हमने क्या लिया है। हम एक बोल ले लेंगे, उसमें चार अंडे तोड़कर डाल देंगे। उसके बाद मैंने ली हूँ एक कटोरी सूजी, आधा कटोरी maida, आधा कटोरी चीनी। अगर आप मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं तो चीनी की क्वांटिटी पौना कटोरी कर सकते हैं। अब ली हूँ कुछ tutti frutti, ऑप्शनल है। आधा कप oil है, आप बटर भी ले सकते हैं, और वैनिला एसेंस। अब अंडों को हम अच्छे से पहले पाँच मिनट तक फेंट लेंगे। अंडे मैंने फेंट लिए हैं। अब इसमें हम चीनी ऐड करेंगे। चीनी को अंडे के साथ मिक्स कर लेंगे दो मिनट के लिए। चीनी और अंडा अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब आधा कप oil डालेंगे इसमें हम। आप चाहे तो बटर भी यूज़ कर सकते हैं, बस सरसों का तेल अवॉइड करें। अब इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे सूजी। तो सूजी हमें थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है। केक बनाने के लिए आप कोई भी बर्तन का मेजरमेंट ले सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ कटोरी का यूज़ करी हूँ। आप ग्लास, कप या कुछ भी मेजरमेंट के लिए ले सकते हैं। सब चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब इसमें हम maida ऐड करेंगे, जो आधा कटोरी maida हमने लिया था। अब उसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको केक बनाने में पानी का यूज़ नहीं करना है। आप देख सकते हैं हमारा बैटर अच्छे से रेडी हो चुका है। कंसिस्टेंसी देख सकते हैं आप। अभी थोड़ा लिक्विड ही लग रहा होगा आपको, लेकिन ये जब हम इसे रेस्ट के लिए रखेंगे तो ये थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। अब इसमें हम डालेंगे वैनिला एसेंस। तो ये आधा चम्मच के करीब है। अगर आपके पास वैनिला एसेंस ना हो तो आप इलायची पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं या पाइनएप्पल फ्लेवर का भी एसेंस यूज़ कर सकते हैं। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट में बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। अब जो है हम बैटर को 10 मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे। अब हम ले लेंगे एक बर्तन जिसमें हम केक बनाएंगे, तो आप केक टीन का भी यूज़ कर सकते हैं। अब जो है मैं इसमें oil डाल के इसे ग्रीस कर रही हूँ।
और एक चम्मच maida या आटा लगा के हम इस पर स्प्रेड कर देंगे। आप चाहे तो बटर पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास अभी बटर पेपर नहीं है तो मैं आपको मैदे से ही बता रही हूँ। अब हम ले लेंगे एक बड़ा सा टोप, उसमें हम एक ढक्कन या कटोरी उल्टा करके रख देंगे और इसे ढककर 10 मिनट तक के मीडियम फ्लेम पर गर्म होने देंगे। अब जो है बैटर हम चेक कर लेंगे। तो देख सकते हैं सूजी अच्छी तरीके से फूल चुकी है और जो हमारा बैटर है काफ़ी थिक हो चुका है। अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। अब जो इसमें हम इनो ऐड करेंगे तो इनो हम आधा पैकेट से थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे। एक साइड में इनो डाल देंगे। अब उसमें हम एक चम्मच पानी या एक चम्मच दूध डाल देंगे इनो के ऊपर। अब इसे बैटर के साथ मिक्स कर लेंगे। आपको बहुत ज़ोर ज़ोर से नहीं फेंटना है और एक ही डायरेक्शन में फेंटना है। इनो डालने के बाद आप बैटर को ज़्यादा देर ना रखें। बैटर को मैंने अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। अब आप इसके अंदर कोई भी अपने मनपसंद का ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे tutti frutti का यूज़ कर रही हूँ, तो मैं यहाँ पे tutti frutti ऐड कर रही हूँ। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जो केक बनाने के लिए हमने बर्तन तैयार किया था, अब उसमें हम सारा बैटर ऐड करेंगे। पूरा बैटर मैंने ऐड कर दी हूँ। अब हम थोड़ा सा गार्निश कर लेंगे। तो मैं यहाँ tutti frutti से गार्निश कर रही हूँ। आप चाहे तो ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। अब थोड़ा इसे टैप कर देंगे। दस मिनट हो चुके हैं, हमारा जो बर्तन है वो गर्म हो चुका है। अब बैटर वाला टोप इसमें हम रख देंगे और इसे ढक देंगे। केक बनाने में 40 मिनट लग गए थे, तो स्टार्टिंग के 15 मिनट आप मीडियम फ्लेम पे रखें और उसके बाद आप स्लो कर दें। 40 मिनट हो चुके हैं। अब हम चेक करते हैं कि हमारा केक बन चुका है या नहीं। तो हम ले लेंगे एक चम्मच, उसे हम बीच सेंटर में डालेंगे चेक करने के लिए। चम्मच हमारा बिल्कुल क्लीन आया है, इसका मतलब हमारा जो केक है वो बेक हो चुका है। अब इसे ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम किनारों को ऐसे छुरी से निकाल लेंगे। केक आपका ठंडा हो जाए उसके बाद ही आप ऐसे निकालें। अगर आप गर्म में निकालेंगे तो आपका केक टूट जाएगा। तो आप ले लेंगे एक प्लेट और उसे ऐसे हम पलट लेंगे।
तो देख सकते हैं, बड़ी ही आसानी से हमारा केक जो है वो निकल चुका है और अच्छे से बेक हुआ है, अच्छे से फूला है हमारा केक। अब मैं इसे काट के दिखाती हूँ आपको। बहुत ही अच्छा सॉफ्ट बना था। मेज़रमेंट को आप अच्छे से फॉलो करें तो आपका केक अच्छा बनेगा, अच्छा बेक होगा। तो देख सकते हैं कितना अच्छा जालीदार केक बना है हमारा। अब इसकी हम प्लेटिंग कर लेंगे। अब एक केक मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट बना है।